जिस तादाद में आध्यात्मिक्ता के कारोबारी चारो तरफ नजर आ रहे हैं, मुझे लगा कि न्यूज में भी आध्यात्मिक्ता का स्कोप है। न्यूज आध्यात्मिक्ता वो आध्यात्मिक्ता है जिसके तहर जब तेल महंगा हो तो समाज में किसी वीर पुरुष की चर्चा की जाए जब वेरोजगारी बढ़ जाए तो शहर में बने सुंदर पार्क का मनोहारी दृष्च दिखाया जाए ताकि दिखे भी नहीं और दि खाना चाहता हूँ मैं एंकर हूँ अगनी के हिसाब से भयंकर हूँ जल के हिसाब से प्रलेंकर हूँ मेरी वाणी से निकली खबरों की गंगा इंसानों के विवेक जगत में जल जला पैदा कर देती है गोद में बैठे गोदी मीडिया के शाप से खास की दूग के नीचे द तो गाली देने वाले वीडियो की कमी है और ना ही तलवार चमकाने वाले वीडियो की फिर भी कभी कभी भाग्ये की रिखाएं मुझे उल्जा लेती है नित्य ही प्रातहकाल मन में खयाल आते रहते है कि हिंदी मीडियम के युवाओं को कैसे कैसे स्विस्स चॉकलेट की कथा सुनाओं तभी आकाश वाणी होने लगती है वत्स तुम प्राइम टाइम में स्वामी सिरीज शुरु करो स्विस्स चॉकलेट की चिंता छोड़ो स्वामी बनकर तुम जो भी कहोगे लोग डास बनकर सब स्विकार करेंगे उसे ही Swiss chocolate समझ लेंगे जगत में जगड़ा केवल हिंदू मुस्लिम का नहीं है सास बहू का भी है इस जगड़े के कारण बहुत से मकान भीतर भीतर ढहे जा रहे है किसी को माई का भागना पड़ रहा है किसी को जमाई का भागना पड़ रहा है धर्म के नाम पर हिंसा करने वाले युवाओं को तुम रास्ते पर लाने का प्रयास छोड़ दो उन्हें सुचनाओं की जरूरत नहीं है तुम नियूज आध्यात्मिक्ता की बाते करो अपने दर्शकों को पातान लोग में ले जाओ वहां से एक गुप्त दर्वाजा खुलेगा बहुत गर्म हवा का छोका आएगा लेकिन धबरानामत यह वही मार्ग है जिसे गर्त कहते हैं गर्त की गती पर चलो सदगती मिलेगी स्वामी सिरीज शुरू करो नौकरी सिरीज बंद करो इस आकाश्मानी का जो भी तिरसकार करेगा उसका टीवी म्यूट हो जाएगा